So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ tauras साइन। tauras मीन्स vrishabh rashi, जिनके भी zodiac साइन है सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड में आती है। ओके, सो कैसा रहेगा आपका September month? Okay, so guys also full detail reading है। अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाइक करके चैनल को सॉरी रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग डेफिनेटली आप ले सकते हो। पर्सनल रीडिंग के लिए आपको इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम करना होगा। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो यहाँ टैरो के थ्रू क्या एनर्जीज आ रही है, फुल मंथ आपके लिए कैसा रहेगा tauras vrishabh rashi September 2024 आपके लिए कैसा रहने वाला है, स्टार्टिंग ऑफ द मंथ कैसा रहेगा। सो, यहाँ पे हाई प्रीस्टेस की एनर्जीज हैं। ओके जी, ग्रेट। द जजमेंट कार्ड है यहाँ पे। मिड ऑफ द मंथ कैसा रहेगा आपके लिए? Okay, so mid of the month में क्या एनर्जीज है tauras आपके लिए? ओके जी, so end of the month क्या लेके आ रहा है गाइस आपके लिए? Okay, end of the month की क्या एनर्जीज हैं आपके लिए गाइस tauras vrishabh rashi. सो यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक है nine of pentacles, sorry nine of wands, middle of the deck है यहाँ पे किंग ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज। ओके जी, सो यहाँ पे क्या एनर्जीज है? नाइन ऑफ पेंटिकल्स कार्ड आना चाहता था यहाँ पे। या तो आई थिंक आप चाहते हो इंडिपेंडेंट होना, आप फुल उसके लिए हार्ड वर्क करो, फुल स्ट्रेंथ आपने बनाए रखी है, बट यस कहीं ना कहीं आप इंडिपेंडेंट तो हो बट उसके लिए काम बहुत करना पड़ रहा है, उतना आपको मिल नहीं रहा उससे, है ना। ये मंथ थोड़ा सा आपको राहत देने वाला है गाइस आपकी लाइफ में। कहीं ना कहीं आप बहुत इमोशनली स्टेबल फील करने वाले हो। कोई वाटर साइन के पर्सन आपकी तरफ आते हुए दिख रहे हैं। ओके, वाटर साइन के पर्सन की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं आपके लिए मुझे। कोई इमोशनल पर्सन आपकी तरफ आ रहा है बहुत ज़्यादा। ओके, केयरिंग पर्सन है जो कि आपकी तरफ आता हुआ दिख रहा है। ओके, ओवरऑल मंथ के लिए गाइज मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि अपनी इमोशनल स्टेबिलिटी के ऊपर फोकस करो। इमोशंस अगर आपके सेटिस्फाइड हैं तो डेफिनेटली आप सेटिस्फाइड हो। अगर आपकी इमोशन ही डिस्टर्ब्ड है तो क्या ही फ़ायदा है ना। तो ऑफकोर्स आपके अगर आप रो रहे हो एक तो एक साइड तो आप बहुत मूडी हो रहे हो, मूडी एनर्जीज यहाँ पे दिख रहे हैं थोड़ी सी, बट हाँ September मंथ आपको अच्छा दिख रहा है मुझे। ओके, ज़्यादा कुछ ऐसा उथल पुथल नहीं दिख रही, कुछ बड़ा होता हुआ दिख रहा है September मंथ में आपके लिए। ओके, आपके लिए Aries Leo saggitarius overall month के लिए फायरी एनर्जीज और वाटर एनर्जीज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मीन्स Aries Leo saggitarius राशि या फिर कैंसर स्कॉर्पियो Pisces राशि के लोग यहाँ आ सकते हैं आपकी लाइफ में। या आप वाटर और फायर के मिक्सचर को मेंटेन करने में लगे रहोगे, मतलब बैलेंस क्रिएट करना इस मंथ में आपके लिए बोला जा रहा है। Okay, so starting of the month यहाँ पे है high priestess and judgement card. So ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में गाइस आप लोग जजमेंट फील कर रहे हो, मतलब आपको किसी चीज़ के लिए जजमेंट मिलते हुए दिख रही है। यहाँ पे आप बहुत इंट्यूटिव हो रहे हो गाइस, बहुत इंट्यूटिव। यहाँ पे मुझे एनर्जीज दिख रहे हैं। ग्रेप्स की एनर्जीज प्रॉस्पेरिटी को शो करती है, उस अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है। जो भी थॉट्स, अगर आप पॉजिटिव थॉट्स सोच रहे हो या आपने जो हार्डवर्क किया है उसका फल क्यों नहीं मिल रहा मुझे, आप ऐसे सोचो तो आपको फल मिलना स्टार्ट हो रहा है इस मंथ में। ओके एंड यस, आप जस्टिस लवर हो, डेफिनेटली आपको जस्टिस मिलता हुआ दिख रहा है। आप जो बोलोगे किसी को वो हो जाएगा। आपको ऐसा फील होगा कि यस मैं कैसे इतनी इंट्यूटिव हो सकती हूँ, कैसे मैं जो बोल रही हूँ वो हो रहा है। आ, आपके लिए ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। कहीं ना कहीं टू नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे दिख रहा है, ट्वेंटी नंबर और टू नंबर ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। या इस महीने की ये डेट्स इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, टू और ट्वेंटी आपके लिए। ओके, आपको जजमेंट मिलते हुए दिख रहा है guys, judgement is coming towards you. आपको यहाँ पे angels protection starting of the month में ही मिल रही है। आपके लिए Pisces और saggitarius राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है यहाँ पे। Okay, starting of the month में। मिड ऑफ द मंथ आपके लिए SEPTEMBER मंथ कैसा रहने वाला है? Okay, mid of the September month. So यहाँ पे nine of cups and page of cups है, दोनों ही कप्स के कार्ड्स हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पे ये भी दिख रहा है मुझे कि आपकी लाइफ में कोई ना कोई पर्सन आते हुए दिख रही है लव रिलेशनशिप में। ओके, वो पर्सन यहाँ पे आपके लिए बहुत इमोशनल स्टेबिलिटी, बहुत प्यार लेके आते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे पेज की एनर्जीज है ना, वही यहाँ पे किंग की एनर्जीज में बैठे हुए हैं। वो किंग बट आपको पेज बन के दिखाने वाले हैं। ओके, है वो पर्सन किंग इस टाइम, ठीक है, बट वो आपको पेज मतलब मैच्योर है, बट आपको वो बच्चों की तरह आपके सामने बिहेव करना, इमेच्योरिटी शो करने वाला है वो पर्सन। ओके, एंड आपको ऑफर करने वाला है love relationship. Okay Taurus, so yes ये चीज़ें दिख रही हैं। मिड ऑफ द मंथ आपके पार्ट, अगर आप रिलेशनशिप में हो, आपके पार्टनर बहुत बच्चों वाला बिहेवियर आपके साथ करने वाले हैं, बहुत मतलब हँसी मजाक, ठीक है, enjoyment, loving caring energies okay show करने वाले हैं वो आपको। नाइन ऑफ द कप्स है यहाँ पे मिड ऑफ द मंथ में, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपकी इच्छा पूर्ति होते हुए दिख रही है, आपकी विश फुलफिलमेंट होते हुए दिख रही है, ठीक है। आपकी शादी का अगर आप वेट करो, स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में बहुत कुछ होने वाला है। मिड ऑफ द मंथ में आपकी इच्छा पूर्ति दिख रही है, आप बहुत खुश हो, आप बहुत हैप्पी हो। एंड ऑफ द मंथ में गाइज यहाँ पे, sorry mid of the month में राशियाँ बता दूँ, कैंसर, स्कॉर्पियो, Pisces साइन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है। बहुत इमोशनली स्टेबल भी आप फील कर रहे हो इस मंथ में, मिड ऑफ द मंथ में। ओके, सो tauras वृषभ राशि एंड ऑफ द मंथ आपके लिए कैसा रहेगा?
सो, यहाँ पे जस्टिस कार्ड और knight of wands card. So ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में आपको जस्टिस मिलता हुआ दिख रहा है गाइज। जस्टिस की एनर्जीज हैं आपके लिए। ओके, आपको कहा जा रहा है यस आपकी लाइफ में कोई पर्सन यहाँ पे बहुत तेज़ी से आते हुए दिख रहे हैं। ओके, आपकी लाइफ में। सो, यहाँ पे guys end of the month थोड़ा जस्टिस वाला दिख रहा है, ठीक है। आपको जस्टिस मिलता हुआ भी दिखेगा और ऑल्सो आप जस्टिस की मांग भी कर रहे हो। अपने पार्टनर से भी हो सकता है कि आप कमिटमेंट मांग रहे हो या आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट दे रहे हैं खुद आकर। बहुत फ्लर्टी नेचर दिख रहा है आपकी तरफ कोई पर्सन आ रहे हैं फायर साइन की। ओके, बहुत फ्लर्ट करने वाले हैं आपके साथ वो, ठीक है। चाहे आपके पार्टनर ही हो सकते हैं जो फायर एनर्जीज में आ गए हैं अब इस टाइम। तो वाटर फायर मैंने आपको बोला ना, वाटर फायर का मिक्सचर यहाँ पे इस मंथ में रहने वाला है और वो सारी ही रीडिंग में है। यहाँ पे Pisces वाटर साइन है, saggitarius फायर साइन है, लिब्रा यहाँ पे अलग साइन आया है, बट यहाँ पे फायर और वाटर का ही मिक्सचर दिख रहा है सारी रीडिंग में। तुला राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है एंड ऑफ द मंथ में। आपकी तरफ ऐसा भी दिख रहा है घोड़े पे सवार होकर पर्सन आ रहे हैं शादी के लिए, शादी का रिश्ता लेके आ रहे हैं, ये हो सकता है okay end of the month में। सो, ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पे ओवरऑल मंथ में दिख रही हैं गाइज। ओके, अब देख लेते हैं एनर्जीज चेकआउट करते हैं आपकी जल्दी से जल्दी। रीडिंग लॉन्ग ना हो है ना गाइज, सो आप कैसे देखते हो, देखोगे इतनी बड़ी रीडिंग। ओके सो यस, देख लेते हैं क्या एनर्जीज रहने वाली हैं यहाँ पे आपके लिए। आई होप आपको रीडिंग पसंद आ रही हो गाइस। लाइक कर दो इस रीडिंग को इसी खुशी में एंड सब्सक्राइब कर लो, बहुत अच्छा टाइम है सब्सक्राइब करने का ये चैनल को, एंड बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। ओके सो यहाँ पे healer of the ages and also adjacent possibilities हैं। बॉटम ऑफ अ डेक यहाँ पे है एनवे कार्ड। ओके सो यहाँ आपको शो किया जा रहा है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में हीलिंग आते हुए दिख रही है। हीलर ऑफ द एजेस की एनर्जी है, हीलिंग आपको प्रोवाइड भी की जा रही है, यूनिवर्स आपको हीलिंग प्रोवाइड करते हुए दिख रहे हैं। एंड ऑल्सो आपकी लाइफ में एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़ की एनर्जीज है। कहीं ना कहीं आपके लाइफ में बहुत सारे डोर्स ओपन होते हुए दिख रहे हैं, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ आपको इस मंथ में देखने को मिलने वाली हैं। ओके, आप हील होते हुए दिख रहे हो बहुत सारी ऑप्शंस में। अगर आप बिजी भी थे ना या फिर बहुत सारे काम में बिजी थे, बहुत सारी चीज़ों में आप फंसे हुए थे, ये महीना कह रहा कि हीलिंग का टाइम है, ये भाई हीलिंग कर लो। अब भगवान आपको टाइम दे रहे हैं, अपने आप को टाइम दे दो, ठीक है। कहीं ना कहीं आप बहुत टाइम से dark night of the soul से गुजर रहे थे, हर्ट किया था किसी ने आपको, ये महीना है उस चीज़ से निकलने का, रोशनी को ढूंढने का, पॉजिटिविटी अपनी लाइफ में लेके आने का। Okay, twenty number, two number, twenty four number, six number, six six number बहुत इंपॉर्टेंट होता है इस मंथ में। ओके, छः तारीख, तेईस सॉरी चौबीस तारीख आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। सो गाइज इस मंथ में जो भी न्यू मून आने वाला है tauras, वो क्या एनर्जीज लेके आ रहे हैं आपके लिए, ये देख लेते हैं। tauras के लिए न्यू मून क्या एनर्जीज लेके आ रहे हैं।
New moon in Aquarius की ही एनर्जीज आ चुके हैं, तो bring love in this situation. So guys, love लेके आओ हर एक सिचुएशन में। कोई भी सिचुएशन में अगर आप स्टक हो, अच्छा फील नहीं कर रहे हो, अच्छा फील कर भी रहे हो, तो प्यार लेके आओ उस सिचुएशन में। ओके, फुल मून क्या लेके आ रहे हैं इस मंथ में आपके लिए? न्यू मून इन Virgo की energy, time to give rather than take. जो भी फुल मून है ना, वो आपको समझाने आ रहा है कि ये टाइम देने का है ना कि लेने का। Okay, a time to give rather than take, देने का समय है ये। दो गाइस ब्लेसिंग्स हो, पैसा अगर आपको लगता है किसी को दे सकते हो, आप किसी की हेल्प कर सकते हो, दो। ओके, ये एनर्जीज दिख रही हैं। A new romantic cycle begins. Overall month में रोमांस बहुत रहने वाला, प्यार रहने वाला है। Again new moon in Libra sign आ चुका है। ओके, न्यू मून बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नया चंद्रमा कित किस दिन आ रहा है? तीन SEPTEMBER को। ओके, आज एक है, परसों तीन है। डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है यहाँ पे आपके लिए। सो, यहाँ पे आपके लिए गाइडेंस क्या है, एक कार्ड से हम देख लेते हैं फुल ओवरऑल मंथ के लिए क्या गाइडेंस है यहाँ पे। वॉइस ऑफ ट्रूथ, सच बोलो। मैंने कहा ना जस्टिस की मांग कर रहे हो आप इस मंथ में, सच बोलने की मांग कर रहे हो, सच बोल रहे हो आप। अगर नहीं भी बोल रहे थे, बोलना स्टार्ट कर दिया है। एंड अगर बोलते आ रहे हो बहुत अच्छी बात है। वॉइस ऑफ ट्रूथ की एनर्जीज हैं आपके सामने, लोगों का सच भी आ सकता है इस मंथ में, बहुत सारे लोगों का। Stay strong, stand strong, focus on your purpose. अपने फोकस करो पर्पस के ऊपर, रिलीज करो फियर ऑफ पर्सिक्यूशन को। Okay, and also seek your truth, सच का साथ दो। सेक्रेड सेल्फ है यहाँ पे, शकीना आई है आपके लिए bottom of deck. Yes, unleash करो इस मंथ में आप अपने स्पिरिट को, एक्सप्रेस करो अपने गिफ्ट्स को, एंड डेफिनेटली डांस करो to the sacred rhythm of life. Okay, dance करिए सेक्रेड रिदम के साथ लाइफ की। ओके, एंड एंजॉय करिए लाइफ को। Anyways guys, like like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। tauras, अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, take care, bye.